हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo X100 Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की call ended की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन में call ended की प्रॉब्लम आती है तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना है क्या है, सबसे पहले तो आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन की ना एपीएन सेटिंग को रीसेट करना है। इसके लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको जो है ना ये ऊपर की साइड नेटवर्क एंड इंटरनेट पर टैप करना है। इसके अंदर आपको SIM card and mobile network पर टैप करना है। इसके अंदर आपको अपने फ़ोन की सिम सेलेक्ट करनी है जिस सिम से call ended की प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। इसके अगले पेज में आपको है ना नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है एक्सेस पॉइंट नेम का, इसे टैप करना है। इसका अगला पेज एपीएन का होता है, इसमें सबसे ऊपर ये थ्री डॉट का ऑप्शन आपको टैप करना है, ठीक है। आपका ये पेज ओपन होता है, इसमें आपको रीसेट टू डिफॉल्ट पे टैप करना है। नीचे आपको लिखा हुआ आ जाता है रीसेट डिफॉल्ट एपीएन सेटिंग। इस तरीके से फ़ोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट करना है, जिससे आपके फ़ोन की call ended की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम आपको करना क्या है, आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। इसके लिए आपको मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है थोड़ी देर तक, तो आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज आएगा ये वाला। इस पेज में आपको ना रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब देखिए अगला प्रोसेस आपको करना है क्या है, आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन के ना नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। इसके लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पर टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे रीसेट ऑप्शन ही शो होता है, इसे टैप करना है। आपको जो है इस पेज में रीसेट ऑप्शन की सेटिंग टैप करनी है। इसके अगले पेज में सबसे ऊपर ये reset wifi mobile and Bluetooth पे टैप करना है। आप ये जो तीन सेटिंग देख रहे हैं ना, reset wifi mobile data Bluetooth, ये तीनों सेटिंग फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग के साथ रीसेट हो जाती है। आपको नीचे इसे रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको अपने मोबाइल फ़ोन का है ना स्क्रीन लॉक एंटर कर देना है। इसके बाद आपको इसे राइट क्लिक करना है। आपको नेक्स्ट पेज में दोबारा से इसे नीचे रीसेट सेटिंग का ये ऑप्शन टैप करना है। आपको नीचे है ना यहाँ पे लिखा हुआ आ जाता है network setting have been reset. इस तरीके से है ना मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, ठीक है, जिससे आपके फ़ोन की call ended की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। अब देखिए अगला काम आपको करना है क्या है, देखिए आपको जो है ना ये भी चेक करना है कि जो आप अपने फ़ोन का कॉलिंग का रिचार्ज करवाते हैं ना उसे भी आपको चेक करना है, कहीं वो खत्म तो नहीं हो गया है। कई बार ऐसा होता है ना कि हमारा फ़ोन का कॉलिंग का रिचार्ज खत्म हो जाता है, जिसके कारण भी फ़ोन में call ended की प्रॉब्लम आती है, ठीक है। आपको ये भी कन्फर्मेशन कर लेना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम आपको करना है क्या है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए आपको पहले तो मोबाइल फ़ोन का ना इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है, ठीक है ना। सेटिंग पेज के अंदर आपको जो है ना नीचे आना है, नीचे की साइड आपको ये ऑप्शन मिल जाता है, ये सिस्टम अपडेट का, इसे टैप करना है। आपको जो है ना इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके मोबाइल फ़ोन की call ended की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना। दोस्तों इस वीडियो में मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने हैं, इससे आपके मोबाइल फ़ोन की जो call ended की प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।